हेलो एवरीवन, आज है फोर्थ अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं NBCC India के बारे में। देखिए, कंस्ट्रक्शन से सेक्टर से जुड़ी हुई सरकारी कंपनी है ये, और आज ना आठ परसेंट की बड़ी रफ्तार पकड़ी है। और सिर्फ आज ही नहीं, पिछले कुछ दिनों से ना ये लगातार भागे जा रहा है। सोलह से सत्रह परसेंट की तेज़ी ये दिखा चुका है। चालीस रुपए का शेयर था, बड़ी रफ्तार पकड़ी, वापस तीन दिन ये गिरा, वापस आज एक ही दिन में उस तीन दिन की गिरावट की पूरी कसर इसने पूरी कर दी और एक महीने के सबसे हाईएस्ट प्राइस से बैठ चुका है। बातचीत करेंगे कि भैया चल क्या रहा है यहाँ पर और क्या बड़ी अपडेट्स यहाँ पर निकल कर आई है। देखिए, वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो NBCC India सरकारी कंपनी, फोर्टी सेवन रुपीज़ का शेयर, एक महीने में सत्रह परसेंट की तेज़ी, एक साल में देखोगे तो छत्तीस से मतलब छत्तीस परसेंट की तो कम से कम तेज़ी है और एक साल का सबसे हाईएस्ट प्राइस अभी आया है। यहाँ पर इससे पहले देखोगे तो ये तीस रुपये तक गया था, बड़ी तेज़ी दिखाई, पैंतालीस तक जाने की कोशिश कर रहा था, वापस गिर गया नीचे, अब वापस भाग रहा है ये। और देखो, जब भी ना ऐसे फॉर्मेशन यहाँ पर बनेंगे ना बड़ी रफ्तार वाले, याद रखिए करेक्शन बाद में बैठा है यहाँ पर। अगर आप पाँच साल का भी ग्राफ देख लोगे तो थर्टी सेवन परसेंट की गिरावट है और ये बड़ी गिरावट दिखाई, बड़ी रफ्तार पकड़ी, गिरावट आई तेज़ी, तो ये चल रहा है। लेकिन फिर भी लॉन्ग टर्म का मुझे लगता है कि धीरे धीरे ये ऊपर की तरफ जाना चाहिए। लेकिन यहाँ पर बाइंग के मौके तभी बनेंगे जब ये सस्ते प्राइस पर ट्रेड कर रहा होगा। आप देखिए यहाँ पर जो रेजिस्टेंस बैठा है, मुझे लगता है कि पचास रुपये के आसपास एक रेजिस्टेंस तो है जो इसको नीचे की तरफ फेंक रहा है। तो एटलीस्ट जिस प्राइस पे ट्रेड कर रहा है वो लेवल थोड़ा सा महंगा तो है। और जो तेज़ी की सबसे बड़ी वजह है वो यही है कि भैया बड़ा ऑर्डर इनको मिला है, तीन सौ एक करोड़ रुपीस की कीमत के ऑर्डर्स इनको मिले हैं, जो कि बड़ी बात है। और जिसके चलते कह सकते हैं कि आज के दिन में ये जो तेज़ी है वो यहाँ पर देखने को मिल रही है। खबर कुछ इस तरीके से है कि NBCC India Limited has awarded the work of construction of hostel cum residential block at Dhaka complex for the institution of, तो यहाँ पर दिल्ली का है ये, और न्यू दिल्ली से इनको इतना बड़ा ऑर्डर मिला हुआ है, तीन सौ एक करोड़ रुपए का इतना बड़ा ऑर्डर है, प्रोजेक्ट कह लो जो इनको मिला है, जिसके चलते कह सकते हैं कि तेज़ी यहाँ पर ये दिखा रहा है। NBCC India में आज वॉल्यूम का भी गेम चला, पाँच करोड़ से भी ज़्यादा की क्वांटिटी में आज शेयर यहाँ पर ट्रेड होते हमें नजर आए। बड़ी क्वांटिटी में अभी यहाँ पर शेयर ट्रेड हो रहे हैं, बड़ी रफ्तार कह सकते हो कि यहाँ पर देखने को मिल रही है। इतना ही नहीं, यहाँ पर according to money control user दस परसेंट लोग कह रहे हैं बेचो और भाग जाओ, जबकि नब्बे परसेंट लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। और जहाँ तक कंपनी की बात करें तो इनके नतीजे बहुत जल्दी आने वाले हैं और जो डेट है वो दस अगस्त है। छः दिन बाद नंबर्स आने, मतलब इनके रिजल्ट्स हैं वो आने वाले हैं और देखना रहेगा कि भैया नंबर कैसे आते हैं इनके। हालांकि डिविडेंड की बात करें तो वो इन्होंने पे करने का अनाउंसमेंट किया है, मतलब अभी तक किया नहीं है। यहाँ पर पचास पैसे का पिछले साल पे किया था, इससे पहले सैंतालीस पैसे का पे किया था और अभी अनाउंसमेंट हुई ज़रूर है और मुझे लगता है कि इस साल भी डिविडेंड पे होगा ज़रूर, ऐसा नहीं कि नहीं होने वाला है। कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स अगर आप देखोगे तो मार्च में भैया धमाके किए थे इसने, 2790 करोड़ का रेवेन्यू था इनका, जबकि इससे पहले 2135 करोड़, फिर 2030 करोड़। तो शानदार रिजल्ट था मार्च का, लास्ट क्वार्टर का। अभी जून के नहीं आए हैं, वो छः दिन बाद आने वाले हैं। और जहाँ तक बात करें प्रॉफिट्स की, तो प्रॉफिट भी अच्छा था, 113 करोड़ का मुनाफा इन्होंने कमाया ज़रूर था, लेकिन अभी एक्सपेक्टेशन बढ़ चुकी है, ठीक है। 10 तारीख को जब जब इनके रिजल्ट्स आएंगे तो एक्सपेक्टेशन ज़्यादा होगी, भैया 100 करोड़ से, से ज़्यादा के तो प्रॉफिट होने चाहिए, 3000 करोड़ तक के रेवेन्यू होने चाहिए। और अगर फेल होते हैं उस तरीके के नंबर को रिपोर्ट करने में, तब शायद आपको डिक्लाइन देखने को मिल सकता है। और देखिए, अगर सेम केस भेल के साथ हुआ, अग, भेल के ऊपर भी आज मैंने एक वीडियो बनाया, अगर आप चाहे तो उसको चेकआउट कर सकते हैं कि भेल ना भागता गया भागता गया और जब नंबर आया तो बड़ा बड़ा लॉस दिखा दिया। उम्मीद करता हूँ कि वैसा इसके साथ ना हो। यहाँ पर बात करें तो इसका जो पी रेशियो है वो 30 के आसपास का है, सेक्टर पी 43 अभी भी सस्ता कह सकते हो आप इसको, लेकिन कोई भी एनालिस्ट खरीदारी करने की यहाँ पर बात नहीं कर रहा है। शेयर होल्डिंग के बारे में भी अगर हम देखें तो शेयर होल्डिंग में जो प्रमोटर के पास है वो 61.75% की क्वांटिटी है। प्रमोटर कौन है? गवर्नमेंट है, सरकारी कंपनी है ये। बड़े बड़े फंड हाउस के पास भी अच्छी खासी क्वांटिटी है ज़रूर, 3.24% है म्यूचुअल फंड के पास, 7.11% है डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास, 3.84% है एफ आई एल्स के पास। तो अच्छी खासी क्वांटिटी बड़े बड़े इंस्टीट्यूशन लेकर बैठे हैं, लेकिन सबसे बड़ी क्वांटिटी उसके बाद है रिटेल इन्वेस्टर्स। यहाँ पर 19.41% की क्वांटिटी रिटेल इन्वेस्टर लेकर बैठे हैं, जबकि अदर पार्टीज के पास 4.66% की होल्डिंग है। NBCC India के बारे में अगर हम बात करें तो कंपनी देखो खराब तो नहीं है, लेकिन ग्राफ अगर आप इसका ऑब्जर्व करो ना तो लगातार ये भाग रहा था, ठीक है, 40 से 45 से ऊपर निकला, लेकिन उसके बाद 3 दिन का करेक्शन देखने को मिला। आज एक दिन में बड़ी रफ्तार आई है, हो सकता है कि मंडे को भी तेज़ी है, लेकिन उसके बाद ना वापस से गिरेगा ज़रूर। और यही वजह है कि यहाँ पर एक रेजिस्टेंस है, मुझे लगता है कि 50 रुपये का जो लेवल है, एक रेजिस्टेंस वहाँ पर बैठा है जो उसको नीचे की तरफ धकेल सकता है। और जो इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स आने वाले हैं वो एक बड़ा रोल यहाँ पर प्ले कर सकता है, या तो रेजिस्टेंस नीचे की तरफ जाने का या तो एक ब्रेकआउट दिखाने का। और जहाँ तक मुझे यहाँ पर लगता है, अगेन कह दूँ ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि नीचे जाने के चांसेस शायद थोड़े ज़्यादा हो सकते हैं। यहाँ पर कंपनी है अच्छी, लेकिन फिर भी जिस लेवल पर है थोड़ा सा मेरे हिसाब से महंगा है। और यही वजह है कि अभी मैं कहूँ कि ये थोड़ा सा वेट एंड वॉच, जल्दबाजी मत करो, एक बार इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स आ जाने दो, उसके बाद कोई फैसला यहाँ पर कर सकते हैं। और शायद हो सकता है कि नतीजे जब आए तब ये ऑलरेडी आपको शायद 45 के नीचे ही शायद शायद नज़र आ सकता है ये। बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आए तो लाइक कर शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और NBCC India के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.